Hi everyone, welcome to JR College YouTube channel. I am your friend Rahul Jaiswal. तो दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी स्टडीज भी बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। तो दोस्तों मेरी तरफ से तो आप लोगों को गुड मॉर्निंग, क्योंकि अभी जो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं जस्ट बज रहे हैं सुबह के सात बजे। जी हाँ दोस्तों, आज मैं बहुत जल्दी ऑफिस आ चुका हूँ और मैंने ये सोचा कि यार आप लोगों के लिए बहुत सारी चीज़ें बनानी है मुझे, तो मुझे एक्स्ट्रा टाइम भी काम करना पड़ेगा। और आप देख सकते हो मॉर्निंग में सात बज रहा है, सेवन ट्वेंटी के आसपास टाइम हो रहा है <laughs> ठीक है। तो फाइनली मैं ये केमिस्ट्री का वीडियो रिकॉर्ड करने जा रहा हूँ। ये मैं क्यों बता रहा हूँ, जस्ट टू से इट कि हम आपके लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ऑब्वियसली जैसा आप लोग डिमांड कर रहे हो वैसा आप लोगों के लिए क्वालिटी कंटेंट देना ये हमारा फर्ज है। जैसे कि आपने हमारे जे आर ट्यूटोरियल्स चैनल को सपोर्ट किया है दोस्तों और पंद्रह लाख वन पॉइंट फाइव मिलियन का माइलस्टोन टच करवाया है। मैं चाहता हूं कि आप हमारे जे आर कॉलेज को भी उसी प्रकार सपोर्ट दो, क्योंकि इस चैनल से मुझे पर्सनली काफी उम्मीदें हैं। हमने स्टार्टिंग में हमारे मेन चैनल जब यूट्यूब की शुरुआत की थी तो हमने छोटे बच्चों के बारे में सोचा, क्योंकि उनके बारे में ज्यादा कंटेंट था नहीं यूट्यूब पे। तो मैंने सोचा कि क्यों ना उनके लिए जी जान लगा के मेहनत की जाए। लेकिन ये भी डिसाइड किया कि यार जो बड़े बच्चे हैं वो भी हमसे पढ़ना चाहते हैं। जो बच्चे हमसे दसवीं तक पढ़े, ग्यारहवीं तक पढ़े, वो हमसे बारहवीं में भी पढ़ना चाहते हैं, ग्यारहवीं में पढ़ना चाहते हैं। तो मैंने सोचा कि उनके लिए जो कॉन्टेंट्स है वो फटाफट से रेडी किया जाए। And that's why we had separated our channel J R college. J R tutorial का ही पार्ट था पहले, मतलब उसी में हम वीडियोस डालते थे इलेवन ट्वेल्थ के लिए भी, लेकिन हमने चैनल को सेपरेट किया और काफी बच्चों ने इस डिसीजन को अप्रिशिएट किया कि सर अच्छा हुआ आपने सेपरेट किया, नहीं तो जे आर ट्यूटोरियल्स पे बहुत वीडियो हो गए थे six seven eight nine ten eleven, तो उसमें से ढूंढना ग्यारहवीं और बारहवीं के वीडियो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता था। अब हमने सेपरेट कर दिया तो जे आर कॉलेज पे सिर्फ आपको ग्यारहवीं और बारहवीं के वीडियोस देखने मिलेंगे, तो वो ढूंढना ईजी हो जाता है। प्लेलिस्ट भी अलग अलग कर रखा है तो प्लेलिस्ट में से आप ढूंढ सकते हो। कई सारे चैप्टर्स के वीडियो हो चुके हैं, आप लोग बस मन लगा के पढ़ाई करते रहो। बस इतना मैं आपसे कहना चाहूंगा कि जब तक एनर्जी आपके लिए हम काम करते रहेंगे, आपसे बदले में एक ही चीज चाहिए कि आप हमें सपोर्ट करें, प्यार दे थोड़ा सा कि यार हमारा ऐसे ही मन लगा रहे, हम यूट्यूब पे ऐसे ही आके काम करते रहे। तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करेंगे, that is chemistry chapter number ten, States of Matter. इसके पहले कई सारे चैप्टर्स हम पढ़ा चुके हैं और इसके अलावा कई वीडियो जे आर ट्यूटोरियल्स पे भी प्रेजेंट है इलेवंथ केमिस्ट्री के, आप वहां से भी पढ़ाई कर सकते हो, कोई बात नहीं, हर सब्जेक्ट के मिल जाएंगे वहां पे। तो States of Matter में हमने शुरुआत किया था, दो लेक्चर ऑलरेडी पढ़ा हमने। स्टार्टिंग के लेक्चर में देखा कि States of Matter क्या होता है, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, सॉलिड लिक्विड और गैस में एक बेसिक फर्क क्या होता है। फिर हमने देखा कि इंटरमोलिकुलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन क्या होता है, ये हमने स्टडी किया था। उसमें डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन देखा, फिर डाइपोल इंड्यूस्ड डाइपोल देखा, आयन डाइपोल हमने देखा, London dispersion force, hydrogen bonding, ये सभी चीज हमने पढ़ लिया। फिर जब सेकंड लेक्चर हमने लेकर आया उसमें बहुत सारी और भी बहुत सारी चीजें बातें की, चाहे वो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ गैस हो या फिर मेजरेबल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ गैस हो, मास हो गया, वॉल्यूम हो गया, डेंसिटी हो गया, टेम्परेचर हो गया, ठीक है ना, डिफ्यूजन हो गया, ये सब चीज डिस्कस किया था। और पिछले ही लेक्चर में हमने जस्ट स्टार्ट किया था our main topic that is gas law. अब गैस लॉ चार टाइप के थे, मैंने आपको बताया था, that is Charles law, Boyle's law, Charles law, फिर हमारा गे लुसेक लॉ और चौथा एवोगैड्रो लॉ। तो आज उन्हीं लॉ को थोड़ा डिटेल में देखेंगे। तो पहला जो टॉपिक है हमारे लिए वो क्या है दोस्तों, वो है हमारे लिए गैस लॉ। तो हम लोग सबसे पहले गैस लॉ पढ़ेंगे, उसके बाद आइडियल गैस इक्वेशन पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना, मैं ज-, जहां तक मैंने थोड़ा बहुत जो भी स्टडी किया है उसके अकॉर्डिंगली अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले आपको आइडियल गैस, अ, इक्वेशन जो है वो सिखाना चाहिए। आपके सिलेबस में भी आप देखोगे तो पहले आपको टॉपिक गैस लॉ दिया है, उसके बाद आइडियल गैस इक्वेशन दिया है। तो मैं ये चाहता हूं कि सबसे पहले मैं आइडियल गैस इक्वेशन क्या होता है वो आपको मैं सिखाऊं, फिर हम लोग गैस लॉ पे जाएंगे, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे को रिलेट करता है एक्सप्लेनेशन पॉइंट ऑफ व्यू। तो पहले शुरुआत करेंगे आज के इस वीडियो की, लेकिन अगेन अगर आप हमारे इंस्टाग्राम एंड टेलीग्राम पे जुड़ना चाहते हो जरूर से ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। एंड आप जो है हमारा एप्लीकेशन भी है उसको भी आप डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो, बहुत सारी चीजें वहां पे हम ला रहे होंगे। चलिए, तो जैसे पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि there are four gas law, जो कि आप देख पा रहे हो स्क्रीन के ऊपर, there are four gas law, ठीक है। कितने गैस लॉ है? चार गैस लॉ है। एक है बॉयल्स लॉ, दूसरा है Charles law, Gay Lussac law, Avogadro law. तो अलग-अलग साइंटिस्ट आए, अलग-अलग, अ, चीजों के ऊपर, अलग-अलग गैस के ऊपर उन्होंने एक्सपेरिमेंट्स जब किए तो उनको रियलाइज हुआ कि गैस का जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो अलग-अलग कंडीशंस में कुछ अलग-अलग परफॉर्म करता है। जैसे कभी आप टेम्परेचर को कंसीडर करोगे तो हो सकता है प्रेशर एंड वॉल्यूम में कुछ रिलेशन देखने मिल जाए, हो सकता है आपको कुछ और, अ, लाइक प्रेशर को आपने कांस्टेंट किया तो कुछ और देखने मिल गया, वॉल्यूम को आपने कांस्टेंट किया तो कुछ और देखने मिल गया। तो ऐसे विभिन्न प्रकार के एक्सपेरिमेंट जब साइंटिस्ट द्वारा परफॉर्म किए गए, क्योंकि यार उनका काम ही था परफॉर्म करना, रिसर्च करना। जैसे हम लोग कुछ नहीं करते, हम रिसर्च नहीं करते, मतलब हम जब स्टूडेंट होते हैं तब की मैं बात कर रहा हूं, तो हम रिसर्च नहीं करते, हमको जो चीज दिया जाता है हम एज it is उसको ले लेते हैं और मगअप कर लेते हैं और उसके बाद एग्जाम में लिख के आते हैं, क्योंकि हमारा मेन मकसद क्या होता है, मार्क्स लाना एग्जाम में, बस वही होता है। मेरा भी वही था यार जब हम स्टूडेंट हुआ करते थे। लेकिन एक्चुअल में जो अर्लियर साइंटिस्ट थे, they are solution oriented and they are question oriented also, because they always think कि यार ये जो चीज आ रही है तो ये कैसे आ रही है, पृथ्वी गोल है क्या, पृथ्वी फ्लैट तो नहीं है। आज भी सवाल मैं, मैं कल की परसों एक वीडियो देख रहा था, एक बहुत फेमस रील, अ, वायरस, अ, वायरल हुआ था, वायरस नहीं सॉरी, वायरल हुआ था, एक बहुत फेमस यूट्यूबर है जो कि टीचर ही है, ठीक है, तो जो ऑल इंडिया लेवल पे सिखाते हैं। तो मैंने उनका एक रील देखा, उन्होंने बताया कि यार जो अर्थ होती है ना वो फ्लैट नहीं होती बल्कि गोल होती है, उसका एक एक्सपेरिमेंट करके दिखाया, मुझे बहुत अच्छा लगा पर्सनल तौर पे। तो यार इससे साबित होता है कि अर्थ गोल है, एंड उनका ही एक्सपेरिमेंट नहीं था, वो किसी और साइंटिस्ट का था, उन्होंने बस उसको एक्सप्लेन किया, मतलब बहुत अच्छा लगा सुन के। तो, अ, जो मैं बात बता रहा हूं आपको कि चार जो लॉ है वो हमें पढ़ना है, लेकिन ये चार लॉ कैसे आया वो भी एक इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको समझना पड़ेगा। तो ये चार लॉ जो है, अगर मैं बात करूं यहां पे, मैं आपको अगर इसका ये दिखाऊंगा, कहां गया, हाँ, दैट इज फर्स्ट लॉ जो आप देख पा रहे हो स्क्रीन के ऊपर, कहां गया, गैस लॉ, ये आपका फर्स्ट लॉ बॉयल्स लॉ हो गया। अब बॉयल्स लॉ क्या होता है ये मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, चार्ल्स लॉ क्या होता है एक्सप्लेन कर दूंगा, गे लुसेक हो गया, एवोगैड्रो हो गया, ये मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। लेकिन इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज ये है आइडियल गैस इक्वेशन, जो कि मुझे सबसे पहले ये सिखाना है, क्योंकि अगर आप सिलेबस पॉइंट ऑफ व्यू देखेंगे तो पहले आपको लॉ पढ़ना है फिर आइडियल गैस पे आना है। लेकिन मैं सबसे पहले आपको आइडियल गैस सिखाऊंगा होता क्या है। जैसे कि आपको पता है एक गैस है, अगर कोई भी अगर एक गैस है तो उसका एक पर्टिकुलर कैरेक्टरिस्टिक्स होता है। अगर मैं बात करूं एक gas which follow all the three law, मतलब जो तीन लॉ हम पढ़ने वाले, देखो यहाँ के अगर इसके हिसाब से चले तो हम लोग क्या बोल सकते हैं इसके हिसाब से कि भैया तीनों लॉ को समझना पड़ेगा, तो तीनों लॉ को समझना भी पड़ेगा, तो हम साइमल्टेनियसली पढ़ेंगे, कोई बात नहीं है। आप चाहे पहले लॉ पढ़ लो, चाहे आप आइडियल गैस इक्वेशन पढ़ लो, दोनों का आ, जो आ, क्या बोलते हैं उसको नंबरिंग है वो आप सेम ही रखो, मतलब दोनों को साथ में ही पढ़ो आप। लेकिन सबसे पहले मैं आइडियल गैस इक्वेशन भी आपको सिखा देता हूं, क्योंकि उसका यूज मैं करने वाला हूं हमारे आ, जो लॉ है उसके अंदर। तो मान लो कि कोई भी गैस आइडियल कब है, कोई भी गैस आइडियल कब है, जब वो तीन लॉ यानी बॉयल्स लॉ, चार्ल्स लॉ और एक अवागाद्रो लॉ होता है, ये तीनों को वो सेटिस्फाई करे तो उसको हम लोग बोलते हैं वो गैस क्या है, एक आइडियल गैस है। और एक्चुअल में देखा जाए प्रैक्टिकली कि आइडियल गैस जो होता है वो डजंट एग्जिस्ट, <laughs> मतलब वो एग्जिस्ट ही नहीं करता है। मतलब एक्चुअल में आइडियल गैस कुछ होता ही नहीं है जो बॉयल्स लॉ को भी फॉलो कर ले, चार्ल्स लॉ को भी फॉलो कर ले <coughs> एंड जो तीसरा है अवागाद्रो लॉ उसको भी फॉलो कर ले, तो ऐसा कोई गैस एक्चुअल में है नहीं, तो प्रैक्टिकली इज इम्पॉसिबल। लेकिन जो रियल गैस होता है, देखो अभी दो चीज आ गया यहाँ पे, एक होता है आइडियल गैस, एक होता है रियल गैस। आइडियल गैस एक ऐसा गैस है जो तीनों लॉ को फॉलो करना चाहिए, that is Boyle's law, Charles law, Avogadro law, लेकिन एक्चुअल में प्रैक्टिकल तौर पे कोई आइडियल गैस होता नहीं है। लेकिन एक होता है रियल गैस, मतलब एक्चुअल में इसका अस्तित्व है, रियल गैस का अस्तित्व है। तो रियल गैस क्या बोलता है, real gas show ideal behaviour under certain specific condition. एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक कंडीशन के हिसाब से वो क्या करेगा, उसका आइडियल बिहेवियर करेगा जब इंटरमॉलिक्यूलर इंटरैक्शंस जो होंगे वो एब्सेंट होंगे। मतलब क्या बोल रहा है कि एक आइडियल गैस, एक आइडियल गैस क्या है जिसके बीच में कोई भी इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन नहीं हो रहा है, लेकिन एक्चुअल में बात करें रियल गैस जो होगा, रियल गैस जो होगा उसमें कहीं ना कहीं इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन होगा, क्योंकि हमको एक चीज पता है, भले ही हमने स्टडी किया कि जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन होता है in the gases is the weakest, solid में सबसे स्ट्रांग होता है इंटरमॉलिक्यूलर इंटरेक्शन, हमने पढ़ा था स्टार्टिंग के फर्स्ट लेक्चर में, लिक्विड में उससे कम होता है और गैस में सबसे कम होता है, यानी कि उसके जो पार्टिकल्स होंगे, उसके जो मॉलिक्यूल्स एटम्स जो होंगे वो एकदम वाइडली सेपरेटेड होते हैं और दूर दूर भागते हैं, मतलब उनके बीच में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या है, बहुत कमजोर है, लेकिन एब्सेंट नहीं है, है थोड़ा तो है, वो लगाएगा, थोड़ा तो लगाएगा, मतलब कहीं ना कहीं intermolecular force of attraction interaction है उसमें, तो इसीलिए वो क्या है, एक रियल गैस है, वो क्या है, एक रियल गैस है। लेकिन आइडियल गैस क्या बोल रहा है कि भैया है ही नहीं, तीनों लॉ नहीं लगाएगा वो और उसके अंदर इंटरेक्शन होगा ही नहीं, तो इट इज प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल कि कोई एक आइडियल गैस हो। एक्चुअल में क्या होता है, रियल गैस होता है, लेकिन एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक कंडीशन में हम आइडियल गैस को क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। अब यहां पे अगर मैं बात करूं, एक डेरिवेशन पॉइंट ऑफ व्यू अगर मैं बात करूं, जैसे अब, अब देखो यहां पे आपको समझ में आ गया होगा, ये एक चीज समझ में आ गया होगा। अब देखो मैं आपको ना दोनों मिक्स करके दिखाऊंगा, क्योंकि हमको कहीं ना कहीं लॉज भी पढ़ने हैं और लॉज के ऊपर ये भी डिपेंडेंट है और ये लॉज के ऊपर भी डिपेंडेंट है। तो मैंने आपको पहली बात तो मतलब समझाया कि आइडियल गैस क्या होता है और एक रियल गैस क्या होता है, ये आपको बेसिक तौर पे समझ गया होगा, ठीक है। और एक इसका एक डेरिवेशन है जो मैं आपको सबसे पहले ना उसका मेन जो फंडा है वो बताऊंगा। ये फॉर्मूला याद रखना, PV is equal to nRT। इसको ये कैसे लाया वो मैं आपको बताऊंगा। ये फॉर्मूला याद रखो, PV is equal to nRT, या फिर इसको हम लोग PV is equal to mRT भी बोल सकते हैं। यहां पे मैं साइड में कहीं पे लिखूं, यहां पे नीचे लिखता हूं, आप इसको PV is equal to M R T भी बोल सकते हो, ठीक है। अब यहां पे एक और चीज सुन लो पहले, बाद में हम लोग लॉ पे जाएंगे। P का मतलब होता है प्रेशर, V का मतलब होता है वॉल्यूम, ठीक है, N का मतलब होता है नंबर ऑफ मोल्स, R का मतलब होता है एक कैरेक्टरिस्टिक, या फिर आप बोल सकते हो आइडियल गैस कांस्टेंट, इसको बोल लो आप, या आइडियल गैस कांस्टेंट है। देखो यहां पे कहीं लिखा भी होगा, इसको ideal, ideal gas, R is the universal gas constant भी बोल सकते हैं इसको। देखो आर यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट बोलते हैं। ये सब चीज वापस दोबारा पढ़ाऊंगा। अभी आपको मैं रफली क्यों बता रहा हूं, क्योंकि वापस से हमें लॉ पे जाना है, जो बॉयल्स लॉ, चार्ल्स लॉ जो मैंने अभी छोड़ा ना आपके लिए थोड़ी देर में सिखाने के लिए, तो वो अभी पहले सिखाऊंगा वापस से। तो PV is equal to nRT, number of moles, ideal gas equation और यूनिवर्सल गैस, uh, कांस्टेंट, आर का मतलब आर का वैल्यू कांस्टेंट होता है, टी मतलब टेम्परेचर। यहां पे भी पीवी प्रेशर वॉल्यूम, एम मतलब मास हो जाएगा बस, mass of that gas, R मतलब, uh, that is characteristic gas constant, जो भी गैस रहेगा, और टी मतलब टेम्परेचर। अब आ जाते हैं वापस से मुद्दे पे, जो कि हमारा लॉ, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे बॉयल्स लॉ। ये होता क्या है। हम गैस लॉ की बात कर रहे थे, हमने थोड़ा सा एक झलकी देखा, किसका झलकी, एक थोड़ा सा ग्लिम्स देखा कि भाई आइडियल गैस इक्वेशन होता क्या है। तो मेन दिमाग में क्या घुस गया कि आइडियल गैस इक्वेशन होता है PV is equal to nRT या फिर PV is equal to mRT। ये हमारा क्या है, आइडियल गैस इक्वेशन है, ठीक है। ये आपको क्लियर हो गया। मेरे को इसीलिए मैं आपको पहले ये नहीं सिखाया, पहले मैं आइडियल गैस सिखाया, लेकिन वापस से आइडियल गैस पूरा दोबारा सिखाऊंगा क्योंकि मैंने अभी शॉर्टकट से सिखाया हुआ है आपको, बस ये बताने के लिए कि PV is equal to nRT होता है, ठीक है, करेक्ट है। देखो इंटरचेंज कर रहा हूं, डायरेक्ट आके पहले आपको सिर्फ चार्ल्स लॉ बॉयल्स लॉ नहीं सिखा दिया, पहले आपको मैंने मीनिंग समझाया कि ये आएगा कैसे। अब इसका यूज क्या है मैं आपको समझाता हूं। सबसे पहले तो ये समझते हैं कि बॉयल्स लॉ होता है क्या है, जो कि हमारा सबसे पहला, अ, जो लॉ है गैस लॉ वो है। तो बॉयल्स लॉ क्या बोलता है, फॉर ए फिक्स मास, देखो यहां पे मैं थोड़ा कलर चेंज करके आपको बताता हूं। For a fix mass, that is mass, यहां पे क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ मोल्स एन हो जाएगा। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया, कहीं ना कहीं आपको बहुत सारी चीजें मैंने एक्सप्लेन की। क्या बताया कि PV is equal to nRT होता है या फिर PV is equal to mRT होता है। तो चाहे मैं मास कंसीडर करूं या फिर नंबर ऑफ मोल्स कंसीडर करूं, दोनों एक ही है। तो अगर मेरा मास जो होगा गैस का, जो मास होगा वो फिक्स है, गैस का मास जो है फिक्स है, यानी कि नंबर ऑफ मोल्स जो है एन है मेरा, वो क्या है, फिक्स है, of a gas at constant temperature. ये ध्यान में रखना, टेम्परेचर को मैंने क्या कर दिया, कांस्टेंट कर दिया। ध्यान से सुनो, टेम्परेचर को मैंने कांस्टेंट कर दिया। The pressure of a gas, यानी कि उस पर्टिकुलर चेंबर में उस पर्टिकुलर गैस का जो प्रेशर होगा, पी जो होगा, वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा to the volume of gas, to the volume of gas. अब इसको मैं प्रैक्टिकली इलाबोरेट करता हूं। देखो सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि मेरे पास क्या है, एक सिलेंडर है, ठीक है, ये सिलेंडर आपको दिख रहा है, और उसके अंदर एक पिस्टन है। जैसे कि आपको पता ही है सिलेंडर पिस्टन का अरेंजमेंट, आपके बाइक के अंदर आपके फोर व्हीलर का जो इंजन होता है सिलेंडर पिस्टन अरेंजमेंट ही होता है उसके अंदर, ठीक है ना। जब सिलेंडर ऊपर, अ, पिस्टन जब ऊपर नीचे होता है तभी वहां पे क्या होता है, अ, ब्लास्ट होता है, सिलेंडर, पिस्टन ऊपर नीचे होगा, उससे कनेक्टिंग होता है connecting rod, crankshaft, crankshaft घूमेगा तो आपके जो एक्सल होते हैं जो व्हील में लगे होते हैं वो घूमते हैं और उसके वजह से आपका टायर घूमता है, जिसकी वजह से गाड़ी आगे चलती है। ये सब ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में सिखाया जाता है। मैं खुद एक ऑटोमोबाइल इंजीनियर हूं तो मुझे ईच एंड एवरीथिंग पता है, लेकिन मैं आपको ज्यादा डीप में बताऊंगा नहीं क्योंकि आप बेसिक पढ़ रहे हो, केमिस्ट्री पढ़ रहे हो, ठीक है। तो यहां पे जैसे मैंने बोला कि इसके अंदर क्या है, गैस है। क्या है दोस्तों, इसके अंदर गैस है। अब ये गैस जो है इसके अंदर, जैसे मैंने बोला कि उस गैस का एक प्रेशर होगा, उस गैस का एक वॉल्यूम होगा, उस गैस का एक मास होगा या फिर नंबर ऑफ मोल होगा, करेक्ट है। उसका क्या होगा, एक प्रेशर होगा, वॉल्यूम होगा, मास होगा, करेक्ट है, समझ में आ रहा है। या फिर अगर मैं बात करूं उसका एक टेम्परेचर भी होगा, उसका एक टेम्परेचर भी होगा। हमारा मेन इक्वेशन क्या बोलता है, PV is equal to MRT या फिर एनआरटी जो भी है, ठीक है। तो मुझे पता है यहां पे क्या बोला उन्होंने, फिक्स मास, मतलब बॉयल्स लॉ क्या बोल रहा है कि उसका मास फिक्स है, तो मास फिक्स है आपका, ठीक है। यहां पे अगर आप देखोगे तो मास हो गया फिक्स। आर क्या होता है, that is characteristics gas constant. तो आर जो होगा उस गैस के लिए वो सेम ही होगा, अनलेस एंड अनटिल आप उसको चेंज ना करो। मतलब इसके अंदर जो गैस भरी हुई है वो मैंने सेम रखी है, तो वो भी एक फिक्स हो गया, मतलब कांस्टेंट हो गया, वो चेंज नहीं होगा। टेम्परेचर क्या बोला उन्होंने, एट कांस्टेंट टेम्परेचर, मतलब मैंने क्या किया, टेम्परेचर को भी कांस्टेंट कर दिया, यहां पे मैंने टेम्परेचर को भी कांस्टेंट कर दिया। तो हम लोग बोल सकते हैं कि ये एमआरटी ये पूरा का पूरा क्या होगा, कांस्टेंट हो गया। तो PV is equal to constant, PV is equal to constant, PV क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया, और पीवी कांस्टेंट हो गया, इसका मतलब अगर मैं प्रेशर को इंक्रीज करूंगा तो वॉल्यूम मेरा क्या होगा, डिक्रीज होगा, तभी तो ये कांस्टेंट होगा। जैसे समझ लो कि मेरे पास यहां पे मुझे 12 लाना है, एक नंबर लाना है 12, तो यहां पे अगर 3 मैंने लिया मल्टीप्लाई बाय 4 लिया तो 12 आएगा। लेकिन अगर मैंने पी, पी को चेंज किया, 6 किया, तो इसको कम भी तो करना पड़ेगा, तो 6 मल्टीप्लाई बाय 2 होगा तभी तो 12 होगा। मतलब अगर मेरा प्रेशर बढ़ रहा है तो ऑटोमेटिकली वॉल्यूम डिक्रीज होगा, यानी कि इस गैस के अंदर अगर मैं इस प्रेशर को इंक्रीज करता हूं तो मेरा जो वॉल्यूम होगा इसका गैस का क्या होगा, pressure increases volume decreases. And वही चीज यहां पे बोला हुआ है, क्या बोला हुआ है कि the pressure P of a gas is inversely proportional to the volume. और इनवर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब क्या होता है कि अगर प्रेशर बढ़ रहा है तो वॉल्यूम डिक्रीज होगा। एंड यही पूरा बॉयल्स लॉ का फंडा है कि at constant temperature and fix mass या फिर number of moles, the pressure is inversely proportional to the volume of a gas. And इसीलिए हम लोग यहां पे बोल सकते हैं कि P is inversely proportional to one by, इसको मैथमेटिकली रिप्रेजेंट किया है ना हमने, ये सब चीज हमने सीखा हुआ है कैसे मैथमेटिकली रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये थियोरेटिकल चीज था उसको मैथमेटिकली यहां पे बताया कि P is inversely proportional to one by V, यानी कि P is inversely proportional to volume. अब प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाना है तो मुझे इक्वल वहां पे लिखना पड़ेगा, तो इक्वल लिख दिया, एक कांस्टेंट ले लिया K1 नाम का, तो K1 नाम का मैंने कांस्टेंट ले लिया, तो क्या हो जाएगा, V इधर जाएगा, P multiply by V is equal to K1, P multiply by V is equal to K1, तो P dot V is equal to क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा।
समझ में आ रहा है? तो P मल्टीप्लाई बाय V, क्योंकि P V is equal to K one था और K1 मेरे लिए क्या है, कांस्टेंट है, मतलब P और V is equal to constant होगा। और वही चीज मैंने यहां पे बताया। देखो इसीलिए आइडियल गैस को समझना पहले बहुत जरूरी है कि आइडियल गैस अगर आपको समझा रहेगा तभी तो ये बॉयल्स लॉ आपको समझेगा, या फिर अगर आपको बॉयल्स लॉ समझा रहेगा तो आइडियल गैस समझेगा। समझ में आया? इसका प्रूफ के साथ मैंने बताया विथ प्रॉपर एक्सपेरिमेंट कि अगर PV is equal to constant है, इसका मतलब प्रेशर जब इंक्रीज होगा तो वॉल्यूम डिक्रीज होगा, वॉल्यूम इंक्रीज होगा तो प्रेशर डिक्रीज होगा। तो और यही है आपका पूरा बॉयल्स लॉ। याद रहेगा, याद रहेगा, क्लियर है, क्लियर है, समझ में आ गया, याद रखो इस चीज को, ठीक है। ओके, नेक्स्ट लॉ है हमारा गैस लॉ, जो कि है चार्ल्स लॉ। अब एक और चीज है, जब बॉयल्स लॉ आपको मैंने बताया तो इसमें प्रेशर और वॉल्यूम का रिलेशनशिप था। देखो पी और वी का प्रेशर वॉल्यूम का रिलेशनशिप, तो आप इसको याद रख सकते हो। बॉयल्स लॉ मतलब प्रेशर वॉल्यूम का रिलेशनशिप, कांस्टेंट क्या है, टी, याद रखना। एक शॉर्टकट बताऊंगा एंड में। <laughs> चार्ल्स लॉ, चार्ल्स लॉ किसके बीच का रिलेशन है, टेम्परेचर और वॉल्यूम का। शॉर्ट में लिखा हुआ है देखो, T M P temp, V E V O L M volume. तो टेम्परेचर और वॉल्यूम का क्या है यहाँ पे रिलेशनशिप है। तो क्या बोल रहा है, एट कांस्टेंट प्रेशर, यहाँ पे कांस्टेंट कौन हो गया, प्रेशर कांस्टेंट हो गया। तो at constant pressure the volume of a fix mass of a gas, fix mass रखा है उसका again is directly proportional to its temperature. मतलब सेम फिर से अगर मैं मेरा सिलेंडर ले लूं, देखो सेम फिर से मैं क्या कर रहा हूं, सिलेंडर ले रहा हूं, पिस्टन ले रहा हूं, ठीक है, और इसके अंदर क्या भरा हुआ है, गैस भरा हुआ है, ठीक है, गैस भरा हुआ है। अगेन उस गैस का एक प्रेशर होगा, उस गैस का एक वॉल्यूम होगा, उस गैस का एक टेम्परेचर होगा और उसका एक फिक्स मास भी होगा, मास या फिर जो भी नंबर ऑफ मोल्स है वो होगा। तो क्लियरली बोल रखा है कि टेम्परेचर मेरा क्या है, सॉरी माफ करना, प्रेशर मेरा कांस्टेंट है। तो मेरा जो इक्वेशन है, अगर यहां पे अगर मैं बताऊं आपको, इसको मिटाओ पहले, यहां पे मैं बताता हूं कि मेरा PV is equal to MRT formula है, आइडियल गैस इक्वेशन। मेरा क्या बोल रहा है, प्रेशर कांस्टेंट है, तो P मेरा कट गया, प्रेशर कांस्टेंट है। Volume of a fix mass of a gas, fix mass बोल दिया मतलब मास मेरा कांस्टेंट है, आर कैरेक्टरिस्टिक गैस कांस्टेंट होता है तो ये तो कांस्टेंट रहेगा ही। तो ये क्या बोल रहा है कि volume of a gas is directly proportional to its temperature, तो टेम्परेचर से प्रोपोर्शनल रहेगा। तो यहां पे क्लियरली लिख रहा है V is equal to T, क्या बच गया यहां पे, V is equal to T, मतलब अगर वॉल्यूम बढ़ेगा तो टेम्परेचर भी बढ़ेगा, V is equal to T आ गया ना यहां पे, तो वॉल्यूम बढ़ेगा तो टेम्परेचर भी बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा तो वॉल्यूम डिग्री, वॉल्यूम भी बढ़ेगा, मतलब दोनों के दोनों ऊपर डायरेक्शन में जाएंगे या तो दोनों के दोनों नीचे डायरेक्शन में जाएंगे। और इसीलिए यहां पे क्लियरली बोल रहा है कि यहां पे जो fix mass, the volume of fix mass of gas is directly proportional to its temperature in kelvin, वो भी टेम्परेचर केल्विन में होता है जो कि उसका एसआई यूनिट है। तो अगर टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, देखो यहां पे लिखा भी है if temperature increases volume also increases, तो इसका मैथमेटिकल इक्वेशन क्या हो जाएगा, V is directly proportional to T, proportionality का साइन हटाने के लिए इक्वल लिखना पड़ता है और कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, तो K2, यहां K1 लिया, यहां K2 ले लिया, तो K2 मल्टीप्लाई बाय T हो जाएगा, तो V by T is equal to K2। तो हम लोग हमारे चार्ल्स लॉ के हिसाब से, मतलब V, V by T is equal to K2, K2 क्या है मेरे लिए कांस्टेंट है, तो हमारे चार्ल्स लॉ के हिसाब से।
ये तो कांस्टेंट हो गया, लेकिन हमारे चार्ल्स लॉ के हिसाब से क्या हो जाएगा, V1 by T1 is equal to V2 by two. यहां पे देखो अकॉर्डिंग टू बॉयल्स लॉ, ये मैंने आपको नहीं बताया ना, हाँ, according to Boyle's law P1 V1 is equal to P2 V2 जो होगा वो मेरा कांस्टेंट होगा, अगर मैं दो प्रेशर दो वॉल्यूम P1 V1 करके P2 V2 करके ले रहा हूं तो। उसी प्रकार यहां पे अकॉर्डिंग टू चार्ल्स लॉ क्या हो जाएगा, V1 upon T1, देखो V upon T है ना, तो V1 upon T1 जो होगा वो is equal to V2 upon TV होगा, T2 होगा। तो अगर वॉल्यूम बढ़ रहा है टेम्परेचर भी बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ रहा है तो वॉल्यूम भी बढ़ेगा। इस प्रकार से आपको इस चीज को आप याद रख सकते हो, बहुत ईजी है, ठीक है। बॉयल्स लॉ समझ में आ गया, चार्ल्स लॉ भी समझ में आ गया। अब और दो लॉ पढ़ना है हमें, जो कि है गे लुसेक लॉ और एवोगाद्रो लॉ, ठीक है। तीसरा है गे लुसेक लॉ। क्या होता है गे लुसेक लॉ, क्या बोलता है, प्रेशर और टेम्परेचर का रिलेशनशिप है। किसका किसका याद रखना, प्रेशर का और टेम्परेचर का रिलेशनशिप है। तो अगर आप देखोगे यहां पे क्या बोल रहा है, कांस्टेंट वॉल्यूम। फिर से मैं क्या करता हूं, एक सिलेंडर ले लेता हूं आपके हिसाब से। चलो एक सिलेंडर ले लिया, पिस्टन, इसके अंदर there are so many gases, इसका प्रेशर होगा, इसका वॉल्यूम होगा, टेम्परेचर होगा और उसका एक फिक्स मास भी होगा, ठीक है। ध्यान देखना, ध्यान से देखना, इक्वेशन क्या बोलता है, PV is equal to MRT या फिर एनआरटी, जो भी आपको बोलना है बोल सकते हो, ठीक है। यहां पे क्या बोल रहा है, कांस्टेंट वॉल्यूम, वॉल्यूम क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया, वॉल्यूम को काट दो। Pressure of a fix amount of gas, pressure of a fix amount of gas मतलब मास फिक्स है और उसका गैस कांस्टेंट जो होगा उसका एक वैल्यू होगा, अनलेस एंड अंटिल आप गैस चेंज नहीं करोगे तो ये वैल्यू कांस्टेंट रहेगा। तो क्या बोल रहा है कि pressure is directly proportional to its absolute temperature, यानी क्या बच गया यहां पे, P बच गया, बीच में इक्वल और T बच गया, यानी कि अगर आप प्रेशर को बढ़ाओगे तो टेम्परेचर बढ़ेगा, तो मतलब हमारा pressure is directly proportional to its absolute temperature, तो P is directly proportional to T। तो अगर प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाना है मुझे यहां पे कांस्टेंट मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो P is equal to K3, K3 मैंने कांस्टेंट लिया, मल्टीप्लाई बाय T, T नीचे लेके आ जाऊंगा तो P upon T is equal to K3 बचा, जो कि ये कांस्टेंट, जो कि मेरा कांस्टेंट, ठीक है। और यही चीज हमें बताता है कि अगर आप प्रेशर को इंक्रीज कर रहे हो तो टेम्परेचर भी इंक्रीज होगा ऑब्वियसली। तो हमारा जो गे लुसेक लॉ है क्या बोलता है कि if you are increasing your pressure, the pressure of the gas, the temperature will also going to increase, and this law, this action, this law is called as the Gay Lussac law. याद रहेगा, बहुत सिंपल है यार, मतलब ये क्वेश्चन सोचो दो दो मार्क्स के लिए पूछे जाते हैं, write a short note on Gay Lussac law, तो क्या लिख पाओगे, आराम से लिख पाओगे यार। बच्चे पता नहीं क्यों घबराते हैं, क्योंकि उनको कॉन्सेप्ट नहीं पता होता। आप एक्सप्लेन भी कर सकते हो with the help of this cylinder वाला डायग्राम जो मैंने आपको बताया। समझ में आ गया। एक लास्ट लॉ है जिसका नाम है अवोगाद्रो लॉ। अवोगाद्रो लॉ क्या बोलता है, it states that, समझो इस चीज को क्या बोल रहा है, it states that equal volume of all gases at same temperature. Equal volume of all gases मतलब वॉल्यूम यहां पे इक्वल है of all gases at same temperature, मतलब टेम्परेचर भी क्या है यहां पे मेरा सेम है, ठीक है, एंड प्रेशर, प्रेशर भी क्या है सेम है, मतलब कांस्टेंट है, contain equal number of molecules, यानी नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स भी सेम है। मतलब क्या बोल रहा है यहां पे कि जो मेरा वॉल्यूम होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा नंबर ऑफ मोल से, तो V is directly proportional to N, प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाने के लिए मैंने इक्वल लिखा और मल्टीप्लाई बाय के फोर लिखा, क्योंकि के थ्री हो गया था, के फोर लिखा, एंड नीचे एन आएगा तो V, V upon N is equal to K four हो जाएगा, जो कि एक कांस्टेंट है। तो ये मेरा क्या बन गया, एक इक्वेशन बन गया। और इसको अगर हम लोग जो हमारा ये है, जो आइडियल गैस इक्वेशन है, तो PV is equal to nRT ideal gas equation होता है, ठीक है। PV is equal to nRT ideal gas equation है। इसमें उन्होंने बोल दिया कि सब चीज कांस्टेंट है, मेरा सब चीज कांस्टेंट है, मेरा पी कांस्टेंट है, मेरा वॉल्यूम कांस्टेंट है, मेरा आ, क्या बोलते हैं नंबर ऑफ मोल्स कांस्टेंट है, देखो contain equal number of molecules constant है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, क्या बच रहा है, आर बच रहा है। तो आर अगर बच रहा है तो आर के लिए मेरा इक्वेशन क्या हो जाएगा, अगर मैं आर के फॉर्म में इसको लिखूं तो R is equal to PV रहेगा और एन और टी नीचे मल्टीप्लाई में आ जाएगा तो पीवी अपॉन एन टी। लेकिन ये जो बचा हुआ एन था, मतलब बाकी सब कांस्टेंट हो गए, लेकिन जो बचा हुआ एन था वो भी तो कांस्टेंट होगा, क्योंकि if the pressure, volume, temperature and obviously जो आइडियल गैस कांस्टेंट है, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है, वो कांस्टेंट ही है, तो सब कांस्टेंट है, तो बचा हुआ जो एन नंबर ऑफ मोल्स है वो भी क्या होगा, कांस्टेंट होगा। एंड यही लॉ बताता है हमारा एवोगैड्रो लॉ। समझ में आ गया, क्लियर? तो कितना इजी था, आप ही मुझे कमेंट करके बताओ कि कितना इजी लगा आपको, चाहे वो बॉयल्स लॉ था, चार्ल्स लॉ था, गे-लुसेक लॉ था, एवोगैड्रो लॉ था। अब इसका शॉर्टकट क्या है याद रखने का, मैं आपको एक चीज बताता हूं बहुत अच्छी तरीके से, ये मैंने लिख के रखा है, बीटीसीपीजीवी। स्टार्टिंग के जो तीन लॉ है, एवोगैड्रो लॉ को तो आपको याद करना पड़ेगा, मतलब किस तरीके से, लेकिन आपका जो बॉयल्स लॉ है, चार्ल्स लॉ है, गे-लुसेक लॉ है, इसका एक फंडा है बीटीसीपीजीवी। बीटीसीपीजीवी मतलब क्या, बॉयल्स लॉ के लिए याद रखना बीटी, बॉयल्स लॉ के लिए याद रखोगे बीटी, मतलब बॉयल्स लॉ में टेम्परेचर कांस्टेंट है, बॉयल्स लॉ में टेम्परेचर कांस्टेंट बीटी, ठीक है। चार्ल्स लॉ को याद करना है तो इसको याद रखो सीपी, ठीक है। ऊपर कहीं पे लिखूं नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, कहां लिखूं, यहां लिखता हूं सीपी। आप लोग कंफ्यूज मत हो ना ये क्या है, नहीं तो आप बोलोगे कि सर ये क्या लिखा है आपने। बाद में जब इसको आप नोट नोट डाउन करते हो कि नहीं करते हो, देखो यार ये जो भी मैं पढ़ाता हूं लिखाता हूं उसको नोट डाउन किया करो, खुद का नोट्स बनाया करो यार, बार बार मुझे बोलना ना पड़े ये चीज, नहीं तो आप बोलोगे सर नोट्स दो, नोट्स दो, नोट्स कहां से दो यार, थक जाता हूं ऐसे ही पढ़ा पढ़ा के, पूरा पूरा दिन बिजी रहता है। तो ये चीज को आप नोट डाउन किया करो, बहुत ईजी होता है। आपके पास तो यूट्यूब है, आप जितना चाहे मर्जी उतना पॉज कर सकते हो, पीछे जा सकते हो, तो नोट्स बना के चलो, आपका एक हाथ में पढ़ते पढ़ते नोट्स बन जाएगा। तो बीटी बॉयल्स लॉ में temperature constant, CP Charles law में प्रेशर कांस्टेंट, और एक है लास्ट में जीवी, गे-लुसेक लॉ में है जी वी। जीवी मतलब क्या, गे-लुसेक लॉ में volume constant at constant volume. तो याद रखना क्या रखोगे, बीटीसीपी जीवी, बीटीसीपी जीवी। इसको आप कुछ भी याद रख सकते हो, किसी का नाम होगा बीटी से तो बीटी से नाम याद रखो, ठीक है ना, कोई स्टेशन का नाम याद रख सकते हो, तो बीटीसीपी जीवी ये याद रखो, एक शॉर्टकट तरीका है जिससे आप याद रख सकते हो कि किसमें क्या कांस्टेंट था। तो बीटी बॉयल्स लॉ में temperature constant, CP Charles law में प्रेशर कांस्टेंट, और जीवी गे-लुसेक लॉ में वॉल्यूम कांस्टेंट। अब यही चीज हमें यूज होगा हमारे आइडियल गैस इक्वेशन में। तो आ जाते हैं फिर से जो हमने पढ़ा स्टार्टिंग के लेक्चर में, मतलब इसी के, इसी वीडियो के स्टार्टिंग में आइडियल गैस इक्वेशन। तो आइडियल गैस इक्वेशन का बेसिक फंडा तो मैंने बत-, आपको बता दिया कि आइडियल गैस इक्वेशन और रियल गैस में फर्क क्या है। रियल गैस में आपको कुछ ना कुछ interaction, intermolecular force of attraction देखने मिल जाता है, आइडियल गैस में नहीं मिलता। और आइडियल गैस उसी को बोलेंगे जो तीनों लॉ को, बॉयल्स लॉ, चार्ल्स लॉ और एवोगैड्रो लॉ को सेटिस्फाई करे, लेकिन एक्चुअल में ऐसा कोई प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो डेरिवेशन क्या बोलता है, एट कांस्टेंट टेम्परेचर और नंबर ऑफ मोल्स तो ऑब्वियसली आपका कांस्टेंट होता ही है, नंबर ऑफ मोल्स तो हर किसी में कांस्टेंट होता ही है, यानी मास कांस्टेंट होता ही है। तो कांस्टेंट टेम्परेचर अगर रहता है, टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है तो मतलब कौन सा लॉ है, बीटी, मतलब टेम्परेचर कांस्टेंट मतलब बॉयल्स लॉ, याद आ गया। तो उसका फंडा क्या था, V is inversely proportional to pressure, यानी वॉल्यूम बढ़ेगा तो प्रेशर डिक्रीज होगा, ठीक है ना, V is inversely proportional to pressure, ये हो गया इक्वेशन नंबर वन। वैसे ही अगर मैं कांस्टेंट प्रेशर रखूं और नंबर ऑफ मोल्स तो कांस्टेंट रहेगा, तो प्रेशर किस पे कांस्टेंट होता है, सीपी, यानी चार्ल्स लॉ में होता है, ठीक है। उसका फंडा क्या था, V is directly proportional to T, यानी वॉल्यूम बढ़ेगा तो टेम्परेचर भी बढ़ेगा। और तीसरा हमारा एवोगैड्रो लॉ का फंडा था, at constant pressure and temperature, pressure भी कांस्टेंट टेम्परेचर भी कांस्टेंट, तो वो एवोगैड्रो लॉ था जिसमें V is directly proportional to N। तो ये तीनों जो इक्वेशन है, V is directly proportional, V is proportional to 1 by P, P, V is proportional to T, V is proportional to N, इन तीनों को अगर मैं एक साथ लिखूं तो ये कैसा दिखेगा, ये कुछ इस प्रकार का दिखेगा। From equation 1 and 2 combining all equation, तो ये दिखेगा V is proportional to N multiply by T upon P। कैसे आया देखो, ये देखो, ये ऊपर N है, ये T ऊपर है और ये 1 है, 1 multiply by T multiply by N, तो NT हो जाएगा ऊपर, NT हो गया, और P नीचे है तो P नीचे आ जाएगा, P नीचे आ गया, तो V is proportional to NT upon P। लेकिन मुझे प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाना है तो we have to multiply it by a constant value। तो यहां पे हम इसके हटा के इक्वल का साइन लिखे और यहां पे मुझे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा एक कांस्टेंट जो कि मैंने R लिया, और R क्या है, एक गैस कांस्टेंट है। R क्या है, एक गैस कांस्टेंट है, उसका एक वैल्यू होता है जो मैं बताऊंगा यहां पे, आपको याद करके चलना है उसको, ठीक है। तो यहां पे हो गया V is equal to R multiply by N multiply by T upon P। अब ये P इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो P multiply by V is equal to PV, और N पहले लिख लिया, R बाद में लिखा और T last में लिखा, तो PV is equal to nRT, और ये आपका क्या बन गया, ये एक इक्वेशन बन गया जो कि होता है ideal gas equation. This is called the ideal gas equation. तो हमने यहां पे क्या डिराइव कर दिया डेरिवेशन से, आइडियल गैस इक्वेशन। तो कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि write a short note on ideal gas equation या फिर डिराइव आइडियल गैस इक्वेशन, तो इस तरीके से आप डिराइव कर सकते हो। और इसमें जो आर जो मैंने बोला, जो वैल्यू ऑफ आर जो रहेगा वो हर गैसेस के लिए नॉर्मली क्या होते हैं, सेम होते हैं, और इसीलिए आर का जो वैल्यू होता है इसको यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट बोलते हैं, क्योंकि हर गैस के लिए उसका वैल्यू सेम होता है, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट इसको बोला जाता है। समझ में आ गया, क्लियर है, ओके है। बस फर्क इतना रहेगा, नंबर ऑफ मोल्स एन के जगह पे कभी-कभी मास दिया होता है तो वो फर्क हो जाएगा कि PV is equal to nRT की जगह पे PV is equal to mRT हो जाएगा और फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। समझ में आ गया, क्लियर है। चलो अब चलते हैं लास्ट टॉपिक आज के इस वीडियो का, जो कि है हमारा value of R in different units. मतलब वैल्यू ऑफ आर तो सेम रहेगा यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट का, लेकिन यूनिट्स के हिसाब से चेंज होगा ना। जैसे एक लीटर पानी है, लेकिन उसको मैं मिलीलीटर में भी तो लिख सकता हूं, बराबर है कि नहीं। उसको मैं लाइक जो भी डेसीमीटर है वो तो लीटर ही हो गया, लेकिन अलग अलग यूनिट्स में लिख सकता हूं ना। वैसे यहाँ पे आर इन एसआई यूनिट, जो यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है जो आपका आर, उसका वैल्यू जूल में, एसआई यूनिट जूल होता है, बराबर। तो जूल में लिखना है तो उसका वैल्यू होता है 8.314 जूल यहाँ पे केल्विन इनवर्स मोल इनवर्स, यानी जूल पर केल्विन पर मोल, ठीक है, जूल पर केल्विन पर मोल हो जाता है। अब ये आया कैसे, ये आपको मैं थोड़ा सा बताना चाहूंगा, मतलब ज्यादा क्वेश्चन तो पूछता नहीं लेकिन मैं बता दूंगा कि आया कैसे। देखो आपको पता है कि PV is equal to nRT है ना, इसको अगर आर के फॉर्म में लिखूं मैं, आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, P into V divide by N into T हो जाएगा, ठीक है। इसमें आपको P का जो प्रेशर रहेगा जो भी वो डालना है, वॉल्यूम डालना है, नंबर ऑफ मोल्स डालना है और टेम्परेचर डालना है। वो जब डालोगे तो आपको ये वैल्यू मिल जाएगा, तो 8.314 जूल पर केल्विन पर मोल आ जाएगा। फिर लीटर जो एटमॉस्फेयर में होता है आर का वैल्यू वो होता है 0.0821 लीटर एटमॉस्फेयर पर केल्विन पर मोल, और आर इन कैलोरीज में अगर आपको निकालना है तो ये आपको 8.314 जो जूल में आया उसको डिवाइड करना पड़ेगा 4.184 से, क्योंकि एक जो आपका कैलोरी होता है उसका वैल्यू होता है 4.184 जूल। तो इसको जब आपने डिवाइड किया तो ये वैल्यू आ गया, तो 1.9 मतलब अप्रोक्सीमेशन के हिसाब से 2 आ जाएगा, तो 2 कैलोरी पर केल्विन पर मोल आ जाएगा इसका वैल्यू। तो बस इसको आप याद करके चलो, ये कभी-कभी पूछता है एग्जाम में कि किसका वैल्यू किसमें क्या है एमसीक्यूज वगैरह में, तो ये याद कर लेना, बाकी कुछ नहीं है। समझ में आ गया, क्लियर है? तो बस यार इसी के साथ ये आज का वीडियो मैं एंड करता हूं, क्योंकि जैसा मैंने आपको पढ़ाया अभी स्टार्टिंग से मैं आपको बोल रहा हूं कि देखो भैया ये केमिस्ट्री वगैरह बहुत इजी होता है, लेकिन है कंसेप्ट का खेल। एक छोटा कंसेप्ट भी पीछे अगर आप भूल के आ रहे होंगे तो शायद आने वाला कंसेप्ट आपको नहीं समझेगा। तो जैसे हमने आइडियल गैस के बारे में बताया, जो तीनों चारों लॉ हमने पढ़ा वो कहीं ना कहीं एक दूसरे से इंटरडिपेंडेंट है और दोनों को ही एक्सप्लेन करना है तो दोनों की जरूरत पड़ेगी। तो you have to remember this all, चाहे वो चार्ल्स लॉ हो, बॉयल्स लॉ, बॉयल्स लॉ हो, एवोगैड्रो हो या फिर गे-लुसेक लॉ, तो ये हमने सब अच्छी तरीके से आपको पढ़ा दिया। तो इसी के साथ आज का वीडियो एंड करते हैं, लेकिन और भी ऐसे कई सारे टॉपिक्स है जो हम लेकर आएंगे कंटिन्यूअस आपको इस चैप्टर के अंदर। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है जरूर से कमेंट करके बताना। आपके प्यार और सपोर्ट की काफी जरूरत है हमारे इस चैनल पे, तो please support us in every possible manner. Channel पे फर्स्ट टाइम आए हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना, ठीक है, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और जाते जाते अगर आपने बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है तो बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलो जल्दी मिलेंगे फिर एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.